सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग Nursing फील्ड से जुड़ा हुआ यहाँ पे रहने वाला है। देखिए, दैनिक भास्कर का ये न्यूज़पेपर है और डेट भी आप लोग देखें तेईस सितंबर 2023, दैनिक भास्कर भोपाल एडिशन ये रहने वाला है। मेन जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो हेडिंग है, जो कि यहाँ पे देखिए Nursing यहाँ पे फील्ड से यहाँ पे जुड़ी है, लिखा है तीन साल से एक दशमलव दो पाँच लाख Nursing छात्र एक ही कक्षा में परीक्षा के इंतज़ार में दूसरे काम करने लगे। तो देखिए, गलत तरीके से मान्यता के मामले में एक सौ चालीस कॉलेजों पर हुई थी जांच, तो इस वजह से तीन साल से कैंडिडेट्स जो है एक ही कक्षा में जो है अभी तक अध्ययनरत हैं, अभी तक जो है पढ़ाई कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर में ही है और ऐसे जो है एक लाख पच्चीस हज़ार कैंडिडेट हैं और ये सभी Nursing कैंडिडेट के यहाँ पे रहने वाले हैं। तो पूरा आर्टिकल मैं आपको यहाँ पे रीड करके बता देता हूँ। और रिसेंटली ये आर्टिकल यहाँ पे जो है पब्लिश हुआ। इसमें देखिए लिखा है, प्रदेश के सवा लाख से भी ज़्यादा छात्र तीन साल से Nursing परीक्षाएं होने का इंतज़ार कर रहे हैं। अब तक सीबीआई द्वारा 140 से अधिक कॉलेजों की जांच पूरी हो चुकी है। सीबीआई को बचे हुए कॉलेजों की जांच दिसंबर तक पूरी करनी है। इधर Nursing छात्र कहीं ट्रेनिंग ले रहे हैं तो कहीं जॉब कर रहे हैं। छात्रों का कहना है कि इस पूरे मामले में उनका भविष्य बर्बाद हो रहा। Nursing से जुड़े कोर्सेस जिनमें Bsc Nursing चार वर्ष और तीन वर्षीय Gnm शामिल हैं। वेतनमान में यह पूरा मामला वर्तमान में यह पूरा मामला हाई कोर्ट में चल रहा है। इधर मध्य प्रदेश में विभिन्न जिलों में छात्र मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। लिखा है कई छात्रों ने तो खेती का काम तक यहाँ पे शुरू कर दिया। तो देखिए किस विवश होकर, किस परिस्थितियों में विवश होकर कैंडिडेट को जो है अपना दूसरा काम जो है यहाँ पे शुरू करना पड़ रहा है, क्योंकि शासन जो है इस पर किसी भी तरीके का एक्शन यहाँ पे नहीं ले रहा है। तीन साल यहाँ पर जो है लगभग लगभग यहाँ पे हो चुके हैं और कैंडिडेट जो है पहले ही साल की जो है उनकी पढ़ाई कंप्लीट यहाँ पे नहीं हो पाई और इस वजह से उनके एग्ज़ाम भी जो है नहीं हो पाए और आगे की जो है पढ़ाई जो है वो भी जो है देरी से आगे होने वाली है। क्योंकि देखिए अभी तीन साल में मीन्स थ्री ईयर में अभी एक वर्ष भी मीन्स फर्स्ट ईयर भी जो है यहाँ पे कैंडिडेट का कंप्लीट यहाँ पे नहीं हुआ। तो जो कैंडिडेट्स की डिग्री है मीन्स Bsc Nursing की क्वालिफिकेशन है, तो ये चार साल का कोर्स होता है, तो ये कितने सालों में कंप्लीट हो पाएगा ये अंदाज़ा लगाना बहुत ही जो है चिंता की बात है। और जो Gnm का डिप्लोमा होता है वो जैसे कि लिखा है तीन वर्षीय, तो तीन वर्ष में ये क्या कंप्लीट यहाँ पे हो पाएगा, तो बिल्कुल ये अंदाज़ा लगाना बिल्कुल यहाँ पे जो है चिंता की बात है।
कब तक कैंडिडेट्स की क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो पाएगी, कब कोर्ट का निर्देश आएगा, कब जो है पढ़ाई शुरू होगी, कब एग्ज़ाम होंगे, कब उनका रिजल्ट आएगा। तो बिल्कुल जो है कैंडिडेट को विवश होना पड़ रहा है कि उनको दूसरा काम जो है यहाँ पे उनकी ओर बढ़ना पड़ रहा है। इसके बाद लिखा है इसलिए लगी है परीक्षा पर रोक। तो रोक क्यों लगी है? गौरतलब है कि फरवरी 2023 से नर्सिंग परीक्षा शुरू होने वाली थी। परीक्षा से ठीक पहले हाईकोर्ट की ग्वालियर बेंच ने इस पर रोक लगा दी। एक जनहित याचिका में नर्सिंग कॉलेज को गलत तरीके से मान्यता देने का आरोप लगाया था। इसके बाद कोर्ट ने BSc nursing, BSc post basic और MSc नर्सिंग की परीक्षा पर रोक लगा दी थी। याचिकाकर्ता ने तर्क दिया था कि नर्सिंग कॉलेजों में पुराने शिक्षण सत्र की मान्यता गलत तरीके से दी गई। इसके बाद जुलाई में ग्वालियर हाईकोर्ट की बेंच ने सीबीआई की रिपोर्ट के बाद नर्सिंग परीक्षाओं पर रोक बरकरार रखने का फैसला सुनाया था। अब तक सीबीआई ने 140 कॉलेजों की जांच जो है पूरी कर ली। तो ये 2023 फरवरी का मामला है और औचक निरीक्षण यहाँ पे किया गया था मध्य प्रदेश के अलग-अलग नर्सिंग कॉलेजेस में, और काफ़ी नर्सिंग कॉलेजेस यहाँ पे ऐसे थे जिनके पास ना तो जो है प्रॉपर फैकल्टी थी, ना ही प्रॉपर यहाँ पे बिल्डिंग थी, ना ही जो है प्रॉपर जो यहाँ पे लैब्स रहती हैं और जो भी एपरेटस यहाँ पे जो रहते हैं, किसी भी तरीके का जो है सामान या फिर जो है यहाँ पे जो है प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे जो है नर्सिंग कॉलेजेस के पास यहाँ पे नहीं था। और ऐसे जो नर्सिंग कॉलेजेस थे फर्जी तरीके से यहाँ पे नर्सिंग काउंसिल से मान्यता यहाँ पे लिए हुए थे। तो औचक निरीक्षण यहाँ पे किया गया और ये जो है पूरा मामला हाईकोर्ट में गया। हाईकोर्ट से सीबीआई पे आया और सीबीआई इसकी यहाँ पे जांच यहाँ पे कर रही है। तो ऐसे में जितने भी इन कॉलेजेस में कैंडिडेट यहाँ पे अध्ययनरत थे तो उनकी पढ़ाई को लेकर आगे यहाँ पे क्या स्थिति यहाँ पे बनती है, और चूँकि इन सभी ब्लैक लिस्टेड कॉलेजेस में काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है पढ़ाई यहाँ पे कर रहे थे, तो क्या सरकार आगे इनकी यहाँ पे सुनेगी और क्या इनका यहाँ पे अलग स्टेप यहाँ पे कैंडिडेट्स को कैंडिडेट्स के लिए उठाया जाएगा कि इन कॉलेजेस में जो कैंडिडेट्स यहाँ पे पढ़ रहे थे उनके लिए आगे की पढ़ाई किस तरीके से कंप्लीट यहाँ पे होगी। तो कोर्ट लेगा फैसला, लिखा है परीक्षा कराने का निर्णय उच्च न्यायालय का है, जांच के बाद यह संभव हो सकता है। तो ये प्रेसिडेंट बोल रहे हैं लॉ स्टूडेंट्स एसोसिएशन के। और इसके बाद अभी सीबीआई की जांच चल रही है, यह दिसंबर तक चलेगी। कोर्ट ने परीक्षा पर रोक लगाई है, जांच के बाद कोई निर्णय हो सकेगा। तो कि कोई डीए है मई, तो उनकी तरफ से ये बात यहाँ पे आई है। तो ऐसे में देखिए जो भी दिक्कत का सामना है कैंडिडेट को यहाँ पे करना पड़ा और पूरा शासन जो है इसका यहाँ पे जिम्मेदार है, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगा। क्योंकि देखिए किस तरीके से नर्सिंग जो रजिस्ट्रेशन मान्यता देने की जो बात है वो किस तरीके से नर्सिंग कॉलेजों को यहाँ पे दी गई। तो देखिए ये बहुत ही दिक्कत देने वाली बात है और कैंडिडेट्स को जो है इसका हर्जाना यहाँ पे भुगतना पड़ा। तीन साल यहाँ पे हो गई, अभी तक जो है एग्ज़ाम यहाँ पे नहीं हो पा रहे हैं कैंडिडेट्स के। और ऐसे में सभी जो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे जो पढ़ाई कर रहे थे Nursing की, आ, उनका यहाँ पे पढ़ाई यहाँ पे रुक गई और ऐसे में इन सभी कैंडिडेट्स को दूसरा काम यहाँ पे शुरू यहाँ पे करना पड़ रहा है और ये मजबूरी में ही यहाँ पे करना पड़ रहा है। तो एक छोटी सी छोटी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ और इससे पहले भी जो है एक से दो दिन पहले जो इन्फॉर्मेशन आई थी वो भी मैंने यहाँ पे कवर की थी और आगे जो भी जानकारी आएगी वो भी मैं यहाँ पे कवर करूँगा। चूँकि हमारा चैनल Nursing फील्ड से यहाँ पर जुड़ा हुआ है, Nursing और पैरामेडिकल क्षेत्र के सारे अपडेट्स हम आपको यहाँ पे आगे भी प्रोवाइड कराते रहेंगे। इन्फॉर्मेशन मिली है तो वीडियो को लाइक करना, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना, जिससे आगे के अपडेट्स भी आपको इसी तरीके से आगे मिलते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.